उत्तराखन सूबे में रुद्रपूर के रामपूर इलाके से एक संसनीखेज मामला सामने आया है यहां पुलिस ने क्रूर्ता की सारी हदे पार कर दी बताया जा रहा है स्थानिय पुलिस कर्मी ने हेलमेट नहीं पहने पर एक युवक के सिर में बाइक की चावी घूप दी इस खटना से आक्रोशित लोगों ने थाने पर जम कर पत्राव किया वहीं आरोपी पुलिस कर्मियों को निलमवित कर दिया गया है खटना रुद्रपुर के रामपुर की है जांकारी के मुताबिक पीवित युवक सोंवार रात अपनी परोसी के साथ बाइक से जा रहा था इसी भी चिंदिरा चौक के पास चीता पुलिस युनिट के दो सिपाही हेलमेट चेक कर रहे थे दोनों पुलिस कर्मियों ने बाइक सवार दीपक को रोका इसके बाद पुलिस कर्मियों ने इनसे गारी के कागजात मांगे जिस पर युवक ने गारी के कागजात दिखा दिये लेकिन बाइक सवार हेलमेट नहीं पहना था पुलिस ने उनसे हेलमेट के बारे में पूछा तो दोनों में कहा सुनी हो गई मामला इतना बिगर गया कि एक सिपाही ने पीरित की बाइक से चावी निकाली और माथे में घूपी पुलिस के इस खृत्य से वहां घीर जमा हो गई इसके बाद आक्रोशित योगों ने थाने में के सामने विरोज शुरू कर दिया युवक को एलाज के लिए हॉस्पिटल में भर्ती कर आया गया वहीं घटना की सूचना युवक के गाउं तक पहुंची तो काफी संख्या में लोग थाने पहुंच गये लोगों ने थाने के बाहर हंगामा शुरू कर दिया लोगों की मान ठीकी दोनों आरोपी पुलिस कर्मियों को उनके सामने लाया जाए मामले को बिगरता देख आरोपी सिपाही विजयकार की वहां से भागने लगा तो लोगों ने उसे धर दबोचा और जम कर पिटाई कर दी इतना ही नहीं लोगों ने वर्दी तक फार दी आक्रोशित लोगों को काफी समझाने की कोशिश की गई लेकिन लोग मानने को तयार नहीं थे इसके बाद मौके से पुलिस ने बल प्रयोग कर लोगों को वहां से हटाया इस पर लोगों ने थाने पर पत्राफ शुरू कर दिया और थाने में तोड़ फोर की बताया जा रहा है कि इस हमले में कुछ पुलिस कर्मी घायर भी हो गए आरोपी पुलिस कर्मियों को सस्पेंट कर दिया गया है चेत्र के विधायक के पहुँचने पर मामले को बमुश्किल शांत कर आया गया एसेसपी दिलीग सिंग कुवर का कहना है कि मामले की चानवीन की जा रही है यह कहां की बात है इंद्रा चुरा है पेट्रोल वम की सीप्यू आफिस के सामने ठीक ठीक